आजमगढ़ से Samajwadi Party के प्रत्याशी Dharmendra Yadav जी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे और जानेंगे। चुनाव प्रचार थम चुका है और कल वोटिंग होनी है, उनसे बात करते हैं। सर, कल आपका रोड शो था, बहुत जनसैलाब देखने को मिला, समर्थन के साथ साथ क्या वोट में ये जनसैलाब परिवर्तित हो पाएगा, उम्मीद है इस तरह की?
अब बिल्कुल 45-46 डिग्री के टेम्परेचर में जो लोग लगातार पसीना बहाएं, वो यूं ही नहीं बहाएं, वो निश्चित तौर पे अपना वोट भी देंगे, सपोर्ट भी देंगे और जहाँ जहाँ तक उनकी बात मानी जाती होगी वहाँ तक वो वोट दिलाएंगे भी।
आजमगढ़ बड़ी चर्चित सीट रही है, क्या वजह रही है कि यहाँ से लेकर दिल्ली तक आजमगढ़ की सीट का डंका बजता है और आजमगढ़ पे निगाहें रहती हैं, चाहे मुख्यमंत्री हों, चाहे गृह मंत्री हों, चाहे प्रधानमंत्री हों, चाहे आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष हों, चाहे आप हों, सभी लोगों की क्या वजह है कि यहाँ पे ख़ास विशेष निगाहें रहती हैं?
हाँ देखिए, बाकी देश की निगाह मैं समझता हूँ इसलिए रह सकती है कि आजमगढ़ के लोग और ये आजमगढ़ ज़िला बहुत महत्वपूर्ण ज़िला है और हर दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। साहित्य के क्षेत्र में है, अध्यात्म के क्षेत्र में है, राजनीति के क्षेत्र में तो यहाँ के लोगों ने बड़े-बड़े पुरोधाओं को राजनीति में सम्मान दिया है, उन्होंने प्रतिनिधित्व किया है, तो स्वाभाविक है चर्चा में केंद्र रहेगा। और ये मेरा सौभाग्य है कि ऐसी शानदार सीट पर पार्टी ने मुझे मौका दिया एक बार फिर।
निरहू भी आपके सामने चुनाव लड़ रहे हैं, बड़े-बड़े दावे करते हैं, कहते हैं असली यादव, नकली यादव, तमाम बातें आपने भी सुनू, सुनी होंगी। और कल उन्होंने भी रोड शो किया था, उनके उसमें भी भीड़ थी, बहुत सारे कलाकार भी थे, गाना भी अच्छे-अच्छे गाए गए वहाँ पर।
देखिए, कलाकार तो चलो कोई बात नहीं, कलाकार लोग आते हैं जाते हैं, अ, कलाकार का काम ही होता है कला दिखाना। आए चलो कोई बात नहीं, हम उनका सम्मान करते हैं, लेकिन वो यहाँ के मतदाता नहीं थे। सवाल ये है यहाँ के मतदाता कितने थे। दूसरा सवाल ये है कि कल की रोड शो से अपने आप आजमगढ़ का परिणाम भी सामने दिख रहा है। अब ये बात आप कैमरे के सामने स्वीकार कर पाएँ या न कर पाएँ, आपकी अपनी मर्यादा होगी, लेकिन आपने भी देख लिया होगा कि यहाँ के जनमानस का क्या मन है।
जनमानस का मन, खैर भीड़ तो 2022 के चुनाव में भी हुई थी, तो मन कोई नहीं, हाँ कल भी हुई थी और 2022 के चुनाव में भी।
कल तो हुई थी ना, कल तो तुलनात्मक रूप से कैसी रही?
हैं?
तुलनात्मक रूप से आपने दोनों रोड शो देखे कल के।
नहीं नहीं, अच्छी थी आपकी भीड़ जो है वो ठीक थी, अच्छी थी। लेकिन एक सवाल लगातार इस बात का उठ रहा है कि आप लोगों की सरकार बनेगी, इंडिया गठबंधन की सरकार बनेगी तो मुसलमानों को आरक्षण जो है वो छीन के दे देंगे, और इस बात में सच्चाई है? भारतीय जनता पार्टी के लोगों की तरफ से ये सवाल खड़े किए जा रहे हैं।
देखिए, कोई सच्चाई नहीं है। मुसलमान भाइयों का सम्मान हम लोगों ने किया और करेंगे, और ये हम लोगों के नैतिक और कोई भी शासन रहे, भाजपा की भी जिम्मेदारी है, लेकिन वो अलग बात है, उनका संविधान में ही भरोसा नहीं है। संविधान में ही भरोसा नहीं तो कुछ भी फैसला लें। जहाँ तक सवाल ये छीनने का है तो ये Samajwadi Party रही हो, Congress, आम आदमी या तेजस्वी जी की पार्टी हो या डीएमके हो, कोई पार्टी ने कभी छीना नहीं आरक्षण और न छीनेंगे। जो लोग छीनने की बात करते हैं, मैं पूछना चाहता हूँ उन्होंने बैकवर्डों को क्या दिया है?
पूरा UTTAR PRADESH का शासन के जितने प्रशासन के लोग उठा लीजिए, डीएम, कप्तान, कलेक्टर, आईजी, डीआईजी तक या कमिश्नर से लेकर प्रमुख सचिव तक आप चले जाइए, कितने बैठाए हैं बैकवर्ड। यादवों की तो बात छोड़िए, यादवों को तो देंगे नहीं। बैकवर्ड कितने बैठाए, दलित कितने बैठाए, प्रधानमंत्री जी के स्वयं के कार्यालय जो बड़ा प्रभावशाली कार्यालय है आजकल प्रधानमंत्री जी का, उस कार्यालय में कितने बैकवर्ड या दलित बैठे हैं, सेंट्रल सेक्रेटरीट के जितने प्रमुख विभाग में बताएं कितने बैठे हैं, साढ़े तीन सौ जो सीधी भर्तियां की हैं जीएस लेवल के आईएएस लोगों की, एक नाम बता दें, चाहे दलित हो, चाहे आदिवासी हो, चाहे पिछड़े हो, चाहे माइनॉरिटी लोग हों। तो जो लोग किसी को भागीदारी नहीं देते हैं, ये लोगों की झूठ पर अब जनता ऊब चुकी है। और इसीलिए देखा होगा कि इनकी कुर्सियां खाली हैं, इनके भाषण को कोई अब सुनना नहीं चाहता है और इसीलिए उधर उधर की बातें करते हैं। बनारस के गंगा जी पे खड़े होकर कुछ कहते हैं, आजमगढ़ आते हैं अगले दूसरे दिन लालगंज में कुछ और कह के चले जाते हैं, कोई पता नहीं इनका।
तो फिर एस टी हसन साहब का बयान ये क्यों आ रहा है कि मुसलमानों को आरक्षण मिलना चाहिए और संविधान में संशोधन?
मैंने हसन साहब का सुना नहीं है, मैंने सुना नहीं है, इसलिए मैं कुछ कहने की पोजीशन में नहीं हूँ और सच में नहीं सुना है। और बाकी मैं ये जानता हूँ संविधान पद्धति जो चीज़ें हैं उसी पर Samajwadi Party, Congress के लोग सबका सम्मान भी करेंगे, किया भी है, आगे भी करेंगे। हम लोग, हम लोग देना चाहते हैं रोज़गार। वादा किया है तीस लाख जो खाली भर्ती है केंद्र सरकार की, छः महीने के अंदर भरेंगे। वादा किया है कि साढ़े आठ लाख रुपए महीने के हिसाब से अपनी गरीब माताओं बहनों को पेंशन देंगे। <clears throat> वादा किया है अग्निवीर की योजना ख़त्म करेंगे। वादा किया है आपका किसानों का कर्ज माफ़ करेंगे। वादा किया है कि पुरानी पेंशन बहाल करेंगे। वादा किया है सरकारी जो संविदा कर्मी हैं उनको समायोजित करेंगे। ये वादे हम लोगों के। वादा किया है जाति जनगणना कराएंगे। ये हमारे INDIAAlliance के वादे हैं और वादों को पूरा करेंगे। और INDIAAlliance जितनी पार्टियां सबने पूरे किए हैं समय समय पर। Congress ने अलग तरीके से कुछ वादे किए थे वो पूरे किए, आम आदमी ने अपनी तरीके से किए, समाजवादियों के काम से पूरा UTTAR PRADESH वाकिफ है। तो हम लोग कोई टेस्टेड लोग हैं, नए लोग नहीं हैं कि BJP कुछ भी र्यूमर कहेगी और लोग मान लेंगे। बल्कि अब मैं दूसरी बात कह रहा हूँ, BJP अब सच भी कहेगी तो लोग नहीं मानेंगे। इतनी साख गिर चुकी BJP की।
पीडीए का नारा दिया था Samajwadi Party की तरफ से, उसका असर देखने को मिला आपके चुनाव में?
आ, न केवल मेरे चुनाव बल्कि पूरे UTTAR PRADESH में असर है, पूरे UTTAR PRADESH में असर है। हमारे यहाँ तो है ही असर,
तो कितनी बड़ी जीत देख रहे हैं इस बार?
बहुत बड़ी जीत होगी। और बाकी फाइनली कल परसेंटेज के बाद हम बता पाएंगे।
शुक्रिया, आपने धर्मेंद्र यादव जी को सुना, बहुत सारी बातें कही और साफ तौर पर उन्होंने कहा कि जो भी इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं वो, वो बेबुनियाद हैं और भारतीय जनता पार्टी हमेशा झूठ बोलने की राजनीति करती है। कैमरामैन अरविंद के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, आजमगढ़।